हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत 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 स्वागत है। और ये मेरी लाइफ का फ़र्स्ट व्लॉग है। आप में से कई लोग ऐसे होंगे जो कि ये चैनल को नहीं जानते हैं, लेकिन don't worry, आप पहचान जाओगे धीरे धीरे। और प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर वीडियो पसंद नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए चलते हैं, मेरा ब्लॉग देखते हैं। तो गाइस देखिए, मैंने रेबिट का बेबी झूला मंगवाया है <laughs> मंगवाया है जो कि अमेज़न से मंगवाया है। तो सोचा कि मेरा फ़र्स्ट ब्लॉग मैं इसी पे बना लेती हूँ। तो देखिए आप, और ये देखिए इसके जो पाइप है वो काफ़ी मजबूत पाइप है। तो आप देख सकते हो मैं इसको पूरा बना के दिखा रही हूँ आपको। इसको बनाना काफ़ी ईजीली है। देखो स्क्रू को दबाओ और पाइप को डालो और बस हो गया। देखिए बहुत ईजीली है। तो गाइस देखिए मैंने मैं बना के आपको दिखा रही हूँ। और गाइस इसकी मुझे एक सबसे अच्छी चीज़ ये लगी है कि जैसे अपन इसको यूज़ में ले पा रहे हैं तो उसको वापस से पैक करके रख सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी है क्योंकि ये जगह बहुत कम लेता है। ये सबसे अच्छी चीज़ें लगी है। और देखिए आप कितना बड़ा है ये, काफ़ी बड़ा झूला है ये ना। और ये मैंने पूरा बना दिया है, इसका पूरा ढांचा कवर हो गया है, देख सकते हो आप कितना बड़ा है ये। और ये देखिए ये आ गया है इसका पलना। इसका पलना तो काफ़ी बड़ा है यार, इसमें तो दो साल तक के बेबी को आप आराम से झुला सकते हो। ये देखिए, ये देखिए मैंने इसको लगा दिया, तैयार कर दिया है। इसमें ये बीस के जी तक का वेट ले, ले लेता है आराम से ना। तो आप दो साल तक तो भाई आराम से सुलाओ अपने बेबी को ना। और ये देखिए इसमें तो तकिया भी आता है बेबी के लिए। और ये जो बेल्ट है ये सबसे अच्छी चीज़ है इसमें, बेल्ट है जो, ये बेल्ट बेबी सोता है तो बेबी साइड में आ जाता है, तो बेबी आराम से सो पाता है क्योंकि बेल्ट लगाओ और बेबी सीधा सोता रहता है तो नींद भी डिस्टर्ब नहीं होती। ये सबसे अच्छी चीज़ है। और इसका जो गद्दा है ये तो भाई बहुत सॉफ्ट गद्दा है इसका। और इसके साथ में चार्जर भी आया है जो कि मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। और ये देखिए ये पिन है इसकी, लगाओ। और ये देखिए इसके जो ये स्टार्ट बटन है और ये बाजू वाला ये स्पीड बटन है, इसमें फोर तक स्पीड होती है, फोर स्पीड होती है इसमें। और ये जो फोर बटन है ये सॉन्ग ट्यून्स और पंछियों की आवाज़ें <laughs> ये आती हैं इनमें ना। तो ये देखिए, और ये आ गया इसका नेट। इसका नेट भी काफ़ी अच्छा है जो कि मच्छरदानी है और धूप भी नहीं आती है। पीछे कपड़ा जिससे धूप नहीं आ पाती है बच्चे को, आगे मच्छरदानी भी है जिसमें हो गए बच्चा देखता रहता है और मच्छर भी नहीं आ पाते भाई। और ये आ गया देखिए मेरा किशु बेबी आ गया है मेरा। और ये तो भाई इतना <laughs> एंजॉय करता है, क्या बताऊँ मैं इसमें ना, आराम से झूलता रहता है मेरा बेबी है ना। इसको तो बहुत पसंद आया है ये ना, ऑटोमेटिक झूलता रहता है ये। और इसमें जो ये देखिए मच्छरदानी है, ये इसमें होके आराम से देखता रहता है बेबी, तो उसको ऐसा भी नहीं लगता है।
कि भाई मुझे कुछ दिख नहीं रहा। और जो टोन्स वगैरह इसके सॉन्ग है और जो कि पंछियों की आवाज़ आती है, वो बहुत अच्छी चीज़ है इसमें। उससे बेबी को ऐसा फील नहीं होता है कि मैं अकेला हूँ। बेबी को ऐसा लगता है कि हाँ कोई मेरे पास में है तो बच्चा परेशान भी नहीं करता है और बेबी आराम से सो लेता है और और सो के जगता है तब भी खेल लेता है बेबी, है ना। तो ये सब, ये भी बहुत अच्छी चीज़ है इसमें ना। और ये मैंने आज का ब्लॉग बनाया है दोस्तों तो आपको पसंद आए ना आए तो प्लीज़ बताइएगा। और मैं और ब्लॉग लेके आएँगी, आऊँगी तो मिलते हैं।